दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे onlyayurveda dot com के आज के इस वीडियो में। अ, दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक बार आग्रह है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको नए अपडेट्स का पता लगता रहता है। और दोस्तों, लाइक और शेयर भी ज़रूर करें ताकि आपके साथ जो आपके मित्रगण हैं, आपके टच में जो लोग हैं, वो भी इन वीडियो से अपडेट रहें और इनका लाभ ले सकें। तो दोस्तों, आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है, तो ऐसे में हमें अपने खान पान में कुछ थोड़ी सी चेंजेस करने होते हैं और कुछ ऐसे फूड्स जो कि Ayurveda में बताए गए हैं आपको अपने खाने में शामिल करने चाहिए, जिनको सुपर फूड्स कहें तो गलत नहीं होगा, जिससे कि आपको सर्दियों में होने वाली कुछ समस्याओं से ज़रूर राहत मिल जानी चाहिए। तो इसमें दोस्तों देख लेते हैं देरी ना करते हुए क्या-क्या फूड्स Ayurveda में बताए गए हैं। सबसे पहले तो अदरक है, और सर्दियों की बात हो तो अदरक वाली गर्म चाय का जिक्र ज़रूर होता है। और चाय के अलावा सर्दियों के मौसम में आपको आपके खाने में कच्चे अदरक को डेली डोज में ज़रूर शामिल करना चाहिए। इससे आप सर्दी और जुकाम और इससे जुड़ी तमाम बीमारियों से बचे रहेंगे। blood circulation को भी बढ़ाने में हेल्प करता है अदरक, तो आप इसको ज़रूर अपने खाने में शामिल करें। और अंडों के गुणों से लगभग सभी लोग परिचित होते हैं। इनकी गर्म तासीर की वजह से सर्दी का एहसास होना कम हो जाता है। इसके अलावा इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन और शरीर को energy मिलती है। और अंडे में vitamin B twelve, B, A, E के अलावा आयरन, जिंक और फास्फोरस जैसे ज़रूरी मिनरल्स भी होते हैं, जिससे कि शरीर स्वस्थ बना रहता है। और संतरा इसमें बहुत अच्छा रोल निभाता है। सर्दियों में संतरा खाने से शरीर में vitamin c की कमी नहीं होती है। इसमें पर्याप्त मात्रा में vitamin c होता है और इसमें पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट्स वैसे भी पूरे इम्यून सिस्टम का खास ख्याल रखता है। और आप जब अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं तो आप काफी बीमारियों से बचे रहते हैं। और चुकंदर का काफी अच्छा प्रयोग है। सर्दियों के मौसम में अपनी सलाद में चुकंदर को जरूर शामिल करें या फिर इसका सूप बनाकर भी पी सकते हैं। इसमें भारी मात्रा में फाइटोकेमिकल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो शरीर को फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाते हैं। और चुकंदर की हरी पत्तियां भी बहुत फायदेमंद होती हैं। इनमें vitamin C, beta carotene, calcium, iron और मैग्नीशियम होता है जो शरीर को स्वस्थ रखता है। और दोस्तों, और भी बहुत सारे ऐसे फूड्स हैं जो कि Ayurveda में बताए गए हैं। आप सर्दियों में अगर उनका सेवन करें तो आपके शरीर के लिए काफी फायदेमंद होगा। तो इन्फॉर्मेशन आप डिटेल में हमारी वेबसाइट Onlyayurveda डॉट कॉम पर जाकर के देख सकते हैं। वहाँ इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी डिटेल में मिल जाएगी। और दूसरी इन्फॉर्मेशन औरों के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि और लोग इसका लाभ ले सकें। और आपकी फीडबैक या कमेंट्स आदि हैं वो हमारे साथ जरूर शेयर करें।